हेलो स्टूडेंट्स, I hope आप सब लोग बहुत अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे और सारे सॉल्यूशंस को आपने अच्छे से देख लिया होगा, समझ लिया होगा। ये आपके एग्जाम्स के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। आ, आज हम क्वेश्चन एट का सेकंड पार्ट करेंगे, बी पार्ट karyotyping. ठीक है, ओके, चलिए पढ़ते हैं karyotype. चलिए अब हम पढ़ते हैं karyotyping. क्या होता है karyotyping? Karyotyping किसी भी ऑर्गेनिज्म का मेटाफेज में जो क्रोमोसोम्स होते हैं उनका आइडेंटिफिकेशन और विजुअलाइजेशन करने की एक टेक्निक होती है। ठीक है, जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है कि karyotyping is a technique that allows for visualization and identification of metaphase chromosome of an organism. जिस भी ऑर्गेनिज्म का हमको हमको karyotype बनाना है, karyotyping करनी है, उसके मेटाफेज के क्रोमोसोम्स का आइडेंटिफिकेशन और विजुअलाइजेशन करने की जो टेक्निक होती है उसको karyotyping कहते हैं। And it is believe that Witzky ने सबसे पहले karyotype को बनाया था। ठीक है, ये एक लेबोरेटरी प्रोसीजर होता है। इसके अंदर क्या करते हैं कि पहले सेल को ले लेंगे, सेल को लेने के बाद में उसमें क्रोमोसोम्स को आइसोलेट कर लेंगे, फिर उनको एक न्यूमेरिक ऑर्डर में अरेंज कर देते हैं। ठीक है, उसका एक पूरा का पूरा प्रोटोकॉल होता है, किस तरीके से सारा कुछ करना होता है। जैसे कि यहाँ पे karyotype दिखाने के लिए मैंने national human genome research institute की साइड से ये एक पिक्चर ली है। ये एक ह्यूमन बीइंग का, मेल और फीमेल का, दो ह्यूमन बीइंग हो गए ना, हाँ, तो मेल और फीमेल का karyotype है। इसके अंदर देखो बाईस पेयर होते हैं, वो तो ऑटोसोम्स के होते हैं। ठीक है, वो इस तरीके से अरेंज है। उनका अरेंजमेंट किस बेसिस पे होता है वो मैं नेक्स्ट स्लाइड में बताऊँगी। ठीक है, और मेल के लिए एक्स वाई हो गया और फीमेल के लिए एक्स एक्स हो गया। तो ये एक karyotype है मेल और फीमेल का। ठीक है, अब हम karyotype की, हमको karyotype की जरूरत क्यों पड़ती है? देखो, this procedure may be used to look for abnormalities in chromosome number or structure before birth or during pregnancy. देखो, बच्चों के अंदर किसी भी तरीके की क्रोमोसोमल डिजीज ना हो जाए, है ना, उससे बचने के लिए बच्चे के बर्थ के पहले या फिर जिस टाइम में प्रेगनेंसी हो रही होती है उसी टाइम में karyotyping कराई जाती है। इससे हमको पता चल जाता है कि बच्चे के अंदर क्रोमोसोम नंबर में या उसकी स्ट्रक्चर में किसी भी तरीके की एबनॉर्मेलिटी तो नहीं है। अगर कोई एबनॉर्मेलिटी होती है तो उसको डायग्नोज करके उसका उसी के अकॉर्डिंग ट्रीटमेंट किया जाता है। चलो अब देखते हैं karyotyping बनती कैसे। तो karyotype जो होता है वो किसी भी स्पीसीज का एक कैरेक्टरिस्टिक karyotype होता है। ठीक है, to make karyotype scientist take a picture of the chromosome from one cell, cut them out and arrange them using size, banding pattern and centromere position. Centromere की पोजीशन क्या है? क्रोमोसोम्स को जब हम न्यूमेरिक ऑर्डर में अरेंज कर देते हैं तो उससे हमको ये भी पता चल जाता है कि किसी भी क्रोमोसोम के अंदर नंबर ऑफ़ क्रोमोसोम कितने हैं, है ना, और उस ऑर्गेनिज्म की मॉर्फोलॉजी क्या है। और ये सब चीजें हम, ये वाले जो karyotype है हम अंडर माइक्रोस्कोप देख सकते हैं। तो आई बात समझ में कि karyotype जो होता है वो हर एक स्पीसीज का एक कैरेक्टरिस्टिक होता है, ठीक है। उसको बनाने के लिए, karyotype बनाने के लिए क्या करना होता है, पहले तो सेल लेते हैं, जिस भी क्रोमोसोम सेल जिसमें से कि हमको क्रोमोसोम लेने होता है, क्रोमोसोम को लेकर के उसको मेटाफेज में अरेस्ट कर देते हैं और फिर उनके साइज, बैंडिंग पैटर्न और सेंट्रोमियर पोजीशन के बेस पे न्यूमेरिक ऑर्डर में डाल देते हैं, ठीक है। अब देखो जैसे ह्यूमन बीइंग है, अगर टिपिकल ह्यूमन बीइंग का ही karyotype लेने लग जाए तो उसके अंदर 22 पेयर ऑफ तो ऑटोसोम्स होंगे, है ना, और वे वन पेयर क्या होगा, सेक्स क्रोमोसोम होगा। अब अगर फीमेल है तो उसके अंदर टू एक्स एक्स क्रोमोसोम होंगे और अगर मेल है तो उसके अंदर एक्स वाई होगा, ठीक है। अब क्वेश्चन दिमाग में ये आता है कि कैरियोटाइपिंग की हमें जरूरत क्या होती है। जैसे कि पहले भी हमने पढ़ा कि ये प्रेगनेंसी के बच्चे के जन्म के पहले या जैसे कि कोई प्रेग्नेंट लेडी है उसके अंदर उसके बच्चों को फ्यूचर में कोई कि, किसी भी तरीके के एबनॉर्मेलिटी ना हो जाए उसके लिए डायग्नोस करने के लिए किया जाता है। वैसे ही इसके और भी आ, मतलब है कि यूजेस हैं और भी पर्पजेज हैं। वो क्या है, जैसे to study the chromosomal iterations in prenatal diagnostic, वही कि बच्चे के पैदा होने से पहले उसको देख लें कि भाई उसके अंदर किसी तरीके की कोई क्रोमोसोमल डिजीज तो नहीं है, या फिर ट्यूमर की स्टडी कर रहे हैं तो भी कैरियोटाइपिंग काफ़ी हेल्प करती है। कैरियोटाइपिंग के थ्रू सेल्यूलर फंक्शंस का पता चलता है, टेक्सोनॉमिक रिलेशंस का अगर हमें पता करना है तो हम स्पीसीज की karyotype करके उससे रिलेशन को निकाल सकते हैं, है ना। Provide information about the past evolutionary event, अगर हमें ऑर्गेनिजम्स के पास्ट एवोल्यूशनरी इवेंट को भी समझना है तो भी हम कैरियोटाइपिंग के थ्रू उसको समझ सकते हैं। अभी जैसे इससे पहले वाले लेक्चर में हमने पढ़ा था क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम के बारे में, है ना। तो क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम का एक पिक्चर है उसमें बताती हूँ। देखो उसकी कैरियोटाइपिंग से ऐसे पता चल गया कि जैसे ऑर्गेनिज्म है उसके क्रोमोसोम्स लिए, जैसे कि ऑर्गेनिज्म है उसके क्रोमोसोम्स लिए और उसको ऐसे ऑर्डर में अरेंज कर दिया उनके साइज, बैंड पैटर्न और सेंट्रोमियर पोजीशन के बेस पे, है ना। अरेंज करने के बाद में हमको पता लग गया कि यहाँ पर 22 ऑटोसोमल है, लेकिन जो सेक्स क्रोमोसोम है वो दो होने की बजाय कितने हैं, तीन है, और उसके अंदर ये एक एक्स क्रोमोसोम एक्स्ट्रा है। तो इससे पता चल गया कि इस इंडिविजुअल के अंदर अगर ये किसी बच्चे का है तो ये पता चल जाएगा कि इस इंडिविजुअल के अंदर क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम होगा। उससे वो अंदाजा लगा लेंगे कि उसकी मतलब है कि उसके अंदर इसका असर कितना होगा, है ना। अगर मतलब कि वो डिजीज कॉज करेगा प्रॉपर तरीके से वो हो, विजिबल होगा इसका कैरेक्टर, या फिर ये डोरमेंट स्टेज में होगा। जैसे कि मैंने लास्ट लेक्चर में आप लोगों को बताया था कि कुछ इंडिविजुअल्स के अंदर क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम होता है, लेकिन उनको लाइफ टाइम तक नहीं पता चलता है जब तक कि वो मेच्योर नहीं हो जाते। कुछ के अंदर पहले से ही पता चल जाता है, है ना। और ये कंजेनाइटल डिजीज है, बाय बर्थ होती है, तो हम बर्थ के पहले भी karyotyping अगर करवा ले तो हमको आइडिया लग सकता है कि बच्चे के अंदर किसी भी तरीके की क्रोमोसोमल कोई डिजीज तो नहीं है। I hope आपको समझ में आ गया होगा कि कैसे karyotyping की जाती है और इसका क्या यूज है। तो जो भी इस चैनल पर नए हैं, kindly to subscribe, share and like. Don't forget to press bell icon so that आपको नई आगे की जो भी मैं वीडियोस डालूंगी उनके नोटिफिकेशंस मिलते रहे। Thank you for watching.